नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। CTET 31 January 2021 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं अलग अलग सेक्शन के। तो इससे पहले वाला जो प्रश्न वाला था वो साइड में बटन में पिछला वाला वीडियो मिल जाएगा। आगे वीडियो आज के स्टार्ट करने से पहले हिंदी के हम प्रश्न देखेंगे। एक चीज मैं आपको यहाँ पर क्लियर करना चाहूंगा कि ये पिछले वाले वीडियो में हमने प्रश्न देखा था जहां पर मैंने बताया था भैंस जो है और बगुला है, इसमें सहजीविता का संबंध होता है। सारी चीजें मैंने सही बताई थी, पर यहाँ पर मैंने कीट ऑप्शन देखकर गलती से ए वाले ऑप्शन को टिक कर दिया था। घास में पाए जाने वाले कीट खाता है, ये ऑप्शन नहीं होगा। मैंने बताया परजीवी से संबंधित है, सहजीविता का संबंध होता है, तो डी वाला ऑप्शन सही होगा, भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है, ये वाला आपका सही होगा। तो इस चीज को सही ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं आज के प्रश्न हम हिंदी के। तो हिंदी का आपका यहाँ पर 91 प्रश्न से हम स्टार्ट करेंगे और 15 प्रश्न जैसे कि डेली हम देखते हैं उसी प्रकार से देखेंगे। तो प्रश्न है आपका, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। बताना है आपको उपचारात्मक शिक्षण की सफलता इनमें से किस पर निर्भर करती है? भाषिक नियमों के ज्ञान पर, समय व अवधि पर, समस्याएं जो हैं उनके कारणों की सही पहचान पर, या फिर उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं फिर आंसर की ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा। तो आप क्या कहेंगे कि उपचारात्मक शिक्षण की सफलता होती है वो डिपेंड करती है समस्या जो है उनके कारणों की सही पहचान पर, क्योंकि अगर सही पहचान कर पाएंगे तभी आपका उपचारात्मक जो शिक्षण है वो सफल हो पाएगा। तो वही आपका सफलता के ही संदर्भ में पूछा गया है, सी वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न 92। 92 प्रश्न आपका कह रहा है कि भाषा शिक्षण में जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं वो बताइए आपको एकमात्र संसाधन है, साध्य है, साधन है या फिर अनावश्यक है। यही वाला प्रश्न मैंने आपसे पिछले वाले वीडियो में पूछा था और आपको बताना था कि इन चारों ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। भाषा शिक्षण में जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं वो आपकी एक साधन के रूप में जो है वो वर्क करती हैं, तो सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सी वाला ऑप्शन साधन है पाठ्य पुस्तकें। अगला देखते हैं प्रश्न आपका 93। 93 प्रश्न आपका कह रहा है कि हिंदी की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषी बच्चे हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं। इसका रीजन क्या होता है वो आपको बताना है। वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीखते, हिंदी सीखने के प्रति उनमें अरुचि होती है यानी कि इंटरेस्ट नहीं होता उनका, या फिर हिंदी बहुत कठिन भाषा है, या फिर प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर पाया जाता है। तो हिंदी कठिन भाषा है ऐसा तो आप बिल्कुल नहीं कहेंगे, क्योंकि आपको पढ़ाने के लिए वहां पर भेजा गया है, सरल बनाने के लिए ही भेजा गया है, तो किसी भाषा को आप दोष नहीं लगा सकते। भाषा सीखने में उनका इंटरेस्ट ही नहीं है ऐसा भी आप नहीं कह सकते, क्योंकि इंटरेस्ट नहीं है तो आपको भेजा इसीलिए गया है कि उसमें इंटरेस्ट जगाया जाए, अब अलग-अलग संसाधनों का प्रयोग करें। वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीखते, बच्चे पर दोष आप नहीं लगाएंगे, ए ऑप्शन भी कट जाएगा। बचा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा की जो संरचना है उनमें अंतर होता है। देखते हैं अगला प्रश्न। अंतर से अच्छा क्या मतलब है? अंतर से मतलब यह है, देखिए कोई एक क्षेत्र विशेष से कोई बच्चा आता है तो उसकी जो लैंग्वेज होती है वो अलग तरीके से बोलता है। आप देखते हैं गाँव की लैंग्वेज एकदम अलग से होती है और जहाँ पर आप उसको हिंदी भाषा सिखाई जा रही है उसमें और उसकी भाषा में ये डिफरेंस देखने को मिल रहा है, तो वही चीज को लेकर वहाँ पर कहा गया। अगला प्रश्न 94 कह रहा है कि कहानी सुनाने से बच्चे प्रसन्न होते हैं, बच्चे कक्षा में एकाग्रचित होकर शांत बैठते हैं, बच्चे अनुशासित रहते हैं, या फिर बच्चों की कल्पना शक्ति और चिंतन शक्ति का विकास होता है। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में क्या सही होगा। कहानी सुनाने से इनमें से क्या जो है वो होता है। बात करते हैं आंसर की। ऑप्शन एबीसीडी में से तो यहाँ पर दो वर्ड लिखे हुए हैं, एक कल्पना शक्ति और दूसरा चिंतन शक्ति। बस इन्हीं दोनों बिंदुओं को आप ध्यान रखिए, इन्हीं का विकास जो है वो होता है कहानी सुनाने से। तो डी वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न 95 की तरफ। कहानी सुनाने से आप देखते हैं बच्चे अलग-अलग तरीके से चीज़ों को सोचते हैं, उनमें क्रिएटिविटी आती है, सोच रहे हैं, कल्पना शक्ति आती है, तो वही तो आपका आंसर लिखा था। अगला प्रश्न 95 कह रहा है कि बच्चे जो हैं उनके लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? अपने जो अनुभव हैं उनको लिखना, श्रुतलेख, पाठाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना, या फिर सुंदर लेख का अभ्यास। तो बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा। बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? बात करते हैं चलिए आंसर की ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका पहला ही ऑप्शन सही होगा कि बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन की अगर बात की जा रही है तो उसके लिए सबसे अच्छा है जो अपने स्वयं के अनुभव हैं उनको जो है आप लिखें, क्योंकि जब आप अपने अनुभव को लिखते हैं तो वहाँ पर अपने विचारों का भी तो यूज करते हैं। लेखन कौशल में क्या है, जब आपने अपने विचार प्रकट कर रहे हैं, चीजों को लिख रहे हैं अपने तरीके से, तो वो भी आपका चेक हो रहा है। जो लेखन कौशल को लेकर बात की गई है, श्रुत लेख में एज it is आप लिख देंगे तो आपका स्वयं के विचार उसमें कहाँ से आएँगे। पाठाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना रटे रटाए भी नहीं होंगे और सुंदर लेख से आप इसका लेना देना ही नहीं है, तो पहला ही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जो ये 15 नंबर आपके पेडागॉजी सेक्शन के आते हैं हिंदी सेक्शन से, इसमें से आपको हर हाल में 15 मैक्सिमम और 14 मिनिमम तक सही करने ही होंगे, क्योंकि ये नंबर आपके बढ़ाते हैं। और बाकी आपके जो 15 है जिसमें आपका एक गद्यांश और पद्यांश आता है, उसमें आप डिपेंड करता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, पर इन 15 प्रश्न में आपको अधिक से अधिक नंबर गेन करने चाहिए। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। प्रश्न आपका अगला कह रहा है कि बोलना कौशल जो है उसमें महत्वपूर्ण क्या है? संदर्भ और स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना, स्पष्ट और शुद्ध उच्चारण महत्वपूर्ण है, आलंकारिक भाषा का प्रयोग महत्वपूर्ण है, या फिर मधुर वाणी महत्वपूर्ण है। अब आप कहेंगे वैसे तो महत्वपूर्ण सभी हैं, पर बोलना कौशल को लेकर पूछा जा रहा है, इसमें सबसे ज्यादा क्या महत्वपूर्ण हो सकता है। अब कौशल किसी का चेक कर रहा है तो मधुर मधुर बोले तो उससे तो आप नहीं चेक करेंगे, तो डी तो आपका बिल्कुल नहीं होगा। आलंकारिक भाषा के प्रयोग से बच्चे के विचार आप नहीं चेक करेंगे तो ये भी आपका नहीं होगा। स्पष्ट और शुद्ध उच्चारण से शुद्ध वर्तनी आप नहीं चेक कर रहे हैं तो बी भी नहीं होगा। ए ऑप्शन बचा बिल्कुल सही होगा कि संदर्भ और कैसी स्थिति है उसके अनुसार अगर आप अपनी बात कह रहे हैं, कह सक पा रहे हैं, तो ये आपका बोलना जो कौशल है उसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम आपको जो है वो प्रैक्टिस कराते रहें। अगला प्रश्न देखते हैं आपका 97। 97 प्रश्न कह रहा है कि एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती जो है वो क्या है। यदि आप एक भाषा शिक्षक हैं तो आपके सामने क्या चुनौती इनमें से आ सकती है? बच्चों को भाषा सीखने के महत्व से परिचित कराना, बच्चों की भाषा को संचार साधनों के प्रभाव से मुक्त रखना, या फिर भाषा संसाधन जो है उनका अभाव है, या फिर बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियां जो है वो तय करना। तो बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा सबसे बड़ी चुनौती है। तो भाषा संसाधनों का अभाव तो कोई चुनौती आपकी नहीं होगी, क्योंकि वो तो बच-, जो शिक्षक है वो स्वयं ही अपने टीचिंग टेक्निक का यूज करके उस चीज को सही डायरेक्शन देगा। डी ऑप्शन कह रहा है बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियां तय करना भी एक बड़ी चुनौती के रूप में आप नहीं ले सकते हैं। सी ऑप-, बी ऑप्शन कह रहा है कि बच्चों की भाषा को संचार साधनों के प्रभाव से मुक्त करना, ये भी उतना नहीं है, पर ए ऑप्शन सबसे ज्यादा उपयुक्त होगा कि बच्चों को भाषा सीखने के महत्व से परिचित कराना, क्योंकि भाषा शिक्षक है ना तो उसके लिए तो सबसे बड़ी चुनौती यही होगी, तो यही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। पर वैसे अगर देखा जाए तो ये भी प्रश्न आपका नहीं, ये ऑप्शन सही नहीं होगा। रीजन क्या है इसका? डी वाला ऑप्शन में एक वर्ड लिखा हुआ है बहुभाषिक कक्षा। हाँ, ये यहाँ पर टर्म मैंने ध्यान नहीं दिया। ए ऑप्शन नहीं होगा कि बच्चों को भाषा सीखने के महत्व से परिचित कराना, ये तो नॉर्मल कंडीशन में आएगा ना, पर बहुभाषिक कक्षा में या क्या होता है, अलग-अलग भाषा से संबंधित जो छात्र हैं उसमें बैठे हैं और उनके शिक्षण के लिए आप कौन सी उचित रणनीति तय करते हैं। हाँ, ये वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती। हाँ, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल जो है वो सही होगा, ए आपका नहीं होगा सही, बी वाले को तो मैंने हटा ही दिया था, सी भी हटा दिया था, डी वाला ऑप्शन जो है आपका सही होगा कि बहुभाषिक कक्षा में जहां पर विभिन्न वर्ग के अलग-अलग भाषिक छात्र बैठे हैं, किसी को किसी क्षेत्र की भाषा आ रही, किसी को किसी क्षेत्र की भाषा से संबंधित है, उनके शिक्षण के लिए कोई भाषा शिक्षक है, उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती क्या होती है कि कौन सी हम उचित रणनीति अपनाएं कि सभी प्रकार के बच्चों को हम शामिल करते हुए शिक्षा प्रदान कर सकें। तो यही वाला आपका डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
अगला प्रश्न आपका 98 कह रहा है कि एक समावेशी कक्षा है, उसमें कौन सा स्थान भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? प्रतिकूल मतलब अपोजिट है, भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल। पहला ऑप्शन कह रहा है कि बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा प्रयोग में नियम बना सकते हैं, भाषा परिवेश में रहकर अर्जित की जाती है, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है और व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से होगा। तो इस प्रकार से आपके चार ऑप्शन है, बताना है आपको कि एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती इनमें से कौन सी होगी। चलिए बात करते हैं आंसर की। तो आप क्या कहेंगे कि एक समावेशी कक्षा जो है इसमें व्याकरण के जो नियम हैं, जो आपका डी वाले ऑप्शन में लिखा हुआ है, व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास जो है वो शीघ्रता से होगा, यही कथन आपका जस्ट इसके प्रतिकूल हो जाएगा। कह रहा था ना कि एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है, तो व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से होगा, ये वाला आपका प्रतिकूल में जो है वो आएगा। और बाकी यहाँ पर जो अन्य कथन है उनको भी आप पढ़ सकते हैं जो कि अनुकूल हैं, जैसे कि भाषा आसपास के परिवेश में रहकर ही अर्जित की जाती है। तो यही तो सब आपके इसी समावेशी कक्षा में जो भाषा शिक्षण के सिद्धांत उसमें आता है कि भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा प्रयोग में नियम बना सकते हैं। बात अगर बच्चे परिवेश से प्राप्त जो भाषा है उसको ग्रहण कर रहे हैं तो उसके संदर्भ में इसी प्रकार प्रिंट, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है, इस प्रकार से। तो आपका ऑप्शन डी वाला सही होगा। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे? पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली भांति समझाना, इसको सबसे ज्यादा महत्व देंगे, या फिर बच्चों को व्याकरण सिखाना, या फिर स्वयं शुद्ध भाषा प्रयोग करके, या फिर बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है क्योंकि जो ऑप्शन दिए गए हैं वो अच्छे अच्छे दिए गए हैं। तो बताना है आपको कि एक बहुसांस्कृतिक कक्षा है, आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे। तो व्याकरण सिखाना आपका नहीं ऑप्शन सही होगा, क्योंकि चीजें जो हैं जो दैनिक जीवन से जोड़कर सिखाई जाती हैं उसको सबसे पहले प्रायोरिटी पर रखते हैं, तो ये तो आपका ऑप्शन हट जाएगा। स्वयं शुद्ध भाषा प्रयोग से बच्चों पर प्रभाव पड़ेगा पर वो सीखेंगे क्या, सी ऑप्शन कट जाएगा। पाठ्यपुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली भांति समझाना नहीं, डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा क्योंकि यहाँ पर एक वर्ड लिखा था अवसर। मैंने इस टाइप के टर्म्स आपको पहले ही बताए थे कि बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना, ये आपका सबसे बेहतर होता है। अवसर देना, उनको आगे बढ़ावा देना, इन सारे पॉइंट मैंने इससे पहले भी आपको बताए थे। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न सौ सौ प्रश्न आपका कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। प्रश्न में नहीं लिखा हुआ है, इस चीज का जो है वो ध्यान रखिएगा और आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा।
पहला कह रहा है स्पष्टता और आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना। दूसरा कह रहा है वर्णमाला जो है उसको क्रम से कंठस्थ करना। तीसरा कह रहा है ध्वनि संकेत जो चिन्ह है उनका संबंध जो है वो संबंध बनाना। और चौथा कह रहा है विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना। तो आपको बताना क्या है, आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर अगर बात की जाए तो कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य जो है वो नहीं है। तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की ऑप्शन एबीसीडी में से। तो आप क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे कि प्राथमिक स्तर पर आपका जो वर्णमाला है उसको क्रम से कंठस्थ करना भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं होता है। क्यों? क्योंकि भाषा शिक्षण के उद्देश्य में किसी चीज को इस प्रकार से कंठस्थ करना या कॉपी में लिख लेना, ब्लैक बोर्ड पर लिखा उसको उतार लेना, ये सारी चीजें उद्देश्य नहीं होती हैं। उद्देश्य क्या होता है कि जैसे अन्य ऑप्शन में लिखा है स्पष्टता और आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कह पाना, ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बनाना, विभिन्न संदर्भों में जो भाषा है उसका प्रभावी रूप से प्रयोग कर पाना, ये सब उद्देश्य होते हैं। जबकि कठिन का केवल और केवल कंठस्थ करना, चीजों को रट लेना, ये सब आपके किसी भी प्रकार से उद्देश्य में नहीं आते हैं। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में नहीं जो है वो पूछा गया था। अगला देखते हैं प्रश्न। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन जो है वो उचित है। गृह कार्य वही जो होमवर्क दिया जाता है उसी को लेकर लिखा हुआ है। अब चार ऑप्शन है। पहला कह रहा है कि गृह कार्य अभिभावक जो है उनको व्यस्त रखने का उत्तम साधन है। अब गृह कार्य बच्चे को दिया जा रहा है तो अभिभावक उनके क्यों व्यस्त रहेंगे, तो पहला तो ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा कह रहा है कि बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। सी कह रहा है कि गृह कार्य कक्षा में किए गए कार्य का अभ्यास मात्र है, हो सकता है। और डी कह रहा है कि गृह कार्य देना अति आवश्यक है, तो नहीं ऐसा तो नहीं आप कहेंगे कि अति आवश्यक है। बी और सी में से छाटिए, बताइए कि इन चारों ऑप्शन में कौन सा बेहतर जो है वो होगा। तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल आपका बी वाला ऑप्शन ज्यादा अच्छा होगा कि बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार ही गृह कार्य जो है वो दिया जाना चाहिए, क्योंकि गृह कार्य के बारे में प्रश्न में पूछा गया था, इस चीज का ध्यान दीजिए। कह रहा ना कि गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है, तो वो तो आपका बी वाला सही है। बाकी गृह कार्य कक्षा में दिए गए कार्य का अभ्यास मात्र के तौर पर भी आप देखते हैं, पर उसको यहाँ पर बी ऑप्शन के साथ जब कंपैरिजन करेंगे तो उतनी प्रायोरिटी नहीं देंगे, तो बी ऑप्शन सही होगा। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपका है 102 नंबर की भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल हैं सुनना, बोलना, बोलना लिखना या पढ़ना लिखना, सुनना पढ़ना, इस प्रकार से चार हैं। अब आपको इन चारों में से बताना है कि भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल जो है वो कौन से हैं।
तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन बी वाला यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। बोलना और लिखना ये आपके अभिव्यक्तात्मक या अपनी बातों को अभिव्यक्त करना, विचारों को जैसे प्रकट करना होता है, उसी को ही हम दूसरी लैंग्वेज में कहते हैं अभिव्यक्त करना, एक अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाना। तो बोलना और लिखना जो है आपका सही होगा। इसी के तो माध्यम से आप पहुंचाते हैं। क्या सुनने से आप अपनी बातों को अभिव्यक्त कर पाते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं कर पाते हैं। तो यही आपका बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न 103। प्रश्न आपका है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, गलत है। प्रश्न आपने पढ़ा, पहला ऑप्शन कह रहा है कि बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और स्वतः रूप से भाषा में परिमार्जन कर लेंगे, ये आपका पहला ऑप्शन है। दूसरा कह रहा है कि बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध जो संरचना है उनके साथ विद्यालय आते हैं। दोनों ही सही है अभी तक। तीसरा और चौथे में गलत छाटिए। सी कह रहा है कि बच्चों की भाषा संकल्पनाओं और विद्यालय में प्रचलित जो भाषा परिवेश है उसमें विरोधाभासी भाषा सीखने में सहायक होता है, तो ऐसा तो नहीं होता है। सी वाला ऑप्शन ही आपका असत्य है। और डी भी देख लेते हैं, सुधार के नाम पर की जाने वाली जो टिप्पणियां हैं वह निरर्थक अभ्यास है, उससे बच्चों में अरुचि उत्पन्न हो सकती है, तो ये भी सही है क्योंकि यहाँ पर लिखा ना निरर्थक अगर अभ्यास कर रहे हैं तो उससे, तो सही है। सी वाला यहाँ पर आप देखिए प्रश्न में कह रहा था कि आपको बताना था प्राथमिक स्तर पर पहली चीज बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में, दूसरी चीज और कथन कौन सा असत्य है। तो सी ऑप्शन में कह रहा है कि बच्चों की जो भाषा संबंधी संकल्पनाएं हैं और विद्यालय में जो प्रचलित भाषा परिवेश है उनमें जो विरोधाभास होता है, अलग-अलग जो आपका कॉन्ट्राडिक्शन जिसे हम कहते हैं वो जब होता है उससे ही भाषा सीखने में सहायक होता है, तो वो थोड़ी नहीं भाषा सीखने में सहायक होता है। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पर असत्य है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं 104 प्रश्न कह रहा है कि भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन यहाँ पर उचित है। पहला कह रहा है विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशलों पर ही बल देना चाहिए। दूसरा कह रहा है कि बच्चे केवल सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम से ही सीखते हैं। तीसरा कह रहा है कि भाषा के चारों ही कौशल परस्पर अंतः संबंधित होते हैं। और चौथा कह रहा है कि भाषा कौशल जो है उनके विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी है। तो आपको बताना है भाषा कौशलों के संदर्भ में इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो ऑप्शन ए बी सी डी में से चलिए बात करते हैं आंसर की। तो बिल्कुल एक वर्ड लिखा हुआ है अंतः संबंधित, बस इसको ध्यान रखिए, ये भी आपका एक कीवर्ड है कि भाषा के जो चारों कौशल होते हैं कौन-कौन से, एल एस आर डब्ल्यू यानी कि लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग। तो ये जो वही लिखा है पढ़ना लिखना सुनना बोलना, तो ये जो सब हैं आपके चारों कौशल ये आपके अंतः संबंधित होते हैं और इसी के संदर्भ में पूछा गया था, यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। यदि प्रश्न आपको अच्छे लगे हो, वीडियो पसंद आया हो, आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइए, जुड़ जाइएगा। और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सर्च करके जुड़ सकते हैं। एक सौ पाँच नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य होता है। तो पाठ में आप देखते हैं साइड में चित्र दिए होते हैं, जैसे अगर बात की जा रही कौवा की तो बगल में कौवा का चित्र बना होता है। तो पहला कह रहा है चित्रों से पाठ्यपुस्तक आकर्षक बनती है, चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, पाठ्यपुस्तक में चित्र देने का एक प्रचलन है, या फिर चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायक करते हैं। तो आपको आंसर समझ में आ गया होगा, बिल्कुल आपका ऑप्शन डी वाला ही सही होगा। अमूर्त जो है संकल्पना है, अमूर्त मतलब जो आपके समक्ष ना दिखे। एक मूर्त वर्ड होता है, एक अमूर्त होता है। मूर्त मतलब आपके सामने जो चीज दिखाई देते हैं, अमूर्त मतलब जैसे आप यहाँ बैठे हैं और सोच अपने गांव के बारे में रहे तो वो आपकी अमूर्त संकल्पना है। तो जैसे आप पढ़ते हैं किसी चैप्टर में कौआ के बारे में तो उसके जस्ट बगल में जो चित्र आप बन जाता है तो वो वही तो है चित्र की अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता। अब ऐसे किसी को क्या पता कौन कौआ क्या कौआ, तो बगल में चित्र बना होता है तो उससे बच्चा आसानी से पहचान जाता है कि अच्छा ये होता है। तो यही आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। तो 117 नंबर वाला प्रश्न पूछ रहे हैं हम आपसे कि प्रतिदिन शब्द में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास, द्विगु समास या तत्पुरुष समास। ये है आपका इस वीडियो का प्रश्न, जिसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके जो है वो बताना है। तो option A, option B, option C, option D में से कौन सा सही होगा। और ये मत सोचिएगा कि अरे ये समास तो आपका सीटेट में आता नहीं है, ये जो मैं आपको पेपर करा रहा हूँ ये आपका 2011 का पेपर करा रहा हूँ इसी सीटेट का, तो ये प्रीवियस ईयर ही है आपका, जिससे आपको पता चले कि एग्जैक्ट क्वेश्चन कैसे आते हैं, इसलिए प्रीवियस ईयर से ही मैं आपको करा रहा हूँ। तो ये आपका पूछा गया था। तो सभी लोग वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके आंसर बताइएगा। आज के में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग.